नमस्कार। आज हम लोग इस विषय पे बात करेंगे कि परिणाम का आकलन कैसे किया जाए। दिन प्रतिदिन हम लोग अपने जीवन में कोई ना कोई ऐसा काम करते हैं जिसका आकलन हमें करने की आवश्यकता होती है। हम लोग देखते हैं कि हमारा जो परिणाम है वह कितना अच्छा रहा, सार्थक रहा, सफल रहा और हम कितने गैप के साथ पीछे रह गए या कितना हम नहीं हो पाए। तो एक तरह से हम मूल्यांकन करने का काम करते हैं, परिणाम का आकलन करने का काम करते हैं, या हम जानना चाहते हैं कि हमने जो काम किया वह सही सही हुआ या नहीं हुआ, या हम, हमें अपने परिणाम से संतुष्ट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, अगर नहीं है तो आगे क्या करना चाहिए। तो ये इस बात पर निर्भर है कि हम अपने परिणाम से कितना संतुष्ट हैं या कितना परिणाम का सही सही आकलन कर पाए हैं। जितना सही हम अपने परिणाम का आकलन कर पाएँगे, हम उतना ही अच्छा नई रणनीति बना सकते हैं, उतना ही अच्छा हम अगले काम में अपने आप को लगा सकते हैं और हमारे लिए वह उतना ही प्रेरणा भी होगा या हमारे लिए उतना ही सबक निकल कर आएगा। तो सबसे पहले परिणाम का आकलन कैसे किया जाए, आज हम इस पे बात करेंगे। इससे पहले कि मैं बातचीत की शुरुआत करूँ, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करें। अब आइए आते हैं कि परिणाम का आकलन कैसे करें। तो सबसे पहला जो उपाय है परिणाम का आकलन करने के लिए, जो गाहे बगाहे हर आदमी करता है, वह है यह है कि परिणाम जो होता है वह समाज सापेक्ष होता है। अब ये समाज, समाज सापेक्ष क्या है या समाज सापेक्षता क्या है? समाज सापेक्षता या समाज सापेक्ष परिणाम इस मायने में होता है कि जैसे ही कोई परिणाम हम प्राप्त करते हैं, मान ली जाए मेरी कोई नौकरी लगी, अब हम इसको समाज के आधार पर तय करते हैं कि और लोग मेरे जो सर्किल में हैं वह किन किन नौकरियों पर हैं और उस नौकरियों की तुलना में मेरी नौकरी कहां ठहरती है। मान लीजिए मैंने कोई बिजनेस खड़ा किया, अब मैं यह देखूँगा कि समाज में और लोगों ने क्या बिजनेस कर रखा है और उन बिजनेसों के तुलना में मेरी बिजनेस कहां ठहरती है। इसी प्रकार से कोई भी परिणाम हो, मान लीजिए कोई सेंचुरी बनाता है क्रिकेट में, अब वह यह देखता है कि पिछले जो और लोग हैं वह कितना इस मैच में सेंचुरी बनाए किसी टूर्नामेंट में। यानी जैसे ही हम कोई परिणाम प्राप्त करते हैं, हम समाज के आधार पर उसकी तुलना करते हैं कि उसी स्तर का परिणाम या उसी क्षेत्र में जो परिणाम है वह समाज में और किन किन लोगों ने प्राप्त किया है और उनकी तुलना में मेरी परिणाम कहां ठहरती है। अगर उस सारे परिणाम के तुलना में आपकी परिणाम पैरेलल होती है तो आप खुश होते हैं, नीचे रहती है तो आपको थोड़ी कसक रहती है, लेकिन चलो कहीं तो ठहरे। अगर आपकी परिणाम ऊपर चली जाती है तो आप फील करते हैं वाह कुछ तो मैंने किया जो अभी तक मेरे समाज में किसी ने नहीं किया था। तो ये तो परिणाम के आकलन करने का एक जरिया था। दूसरा जरिया यह होता है कि परिवार सापेक्ष है कि नहीं है। परिवार सापेक्ष से यह मेरा मतलब है कि अगर कोई हम Result प्राप्त करते हैं, कोई अच्छी नौकरी या कोई अच्छा बिजनेस खड़ा करते हैं, कोई फिल्म बनाते हैं वो बहुत हिट करता है, कोई गाना गाते हैं जो बहुत पॉपुलर होता है, अब उसका असर हमारे परिवार पर क्या पड़ता है? यानी कि अगर उस परिणाम के आने के बाद हमारे परिवार से काफी लोग खुश होते हैं और उनको गर्वान्वित होता है या गर्व होता है हम पे, तो हम खुश होते हैं। वह परिणाम हमारे परिवार के मूल्य पर होता है, परिणाम परिवार के अनुसार होता है, या परिवार ने जैसा सोचा था उससे कहीं बढ़कर होता है तो खुशी होती है। जैसा हमारे लिए सोच रखा था उससे अगर थोड़ा कम रहता है तो हम कहते हैं अगला फिर परिणाम हम देंगे, अगला Result फिर देंगे, हो सकता है इस Result के बाद आपकी सारी गिला शिकवा मिट जाए। और कम रहता है तो हम फिर कोशिश करते हैं। तो ये एक परिवार भी आधार होता है, समाज भी एक आधार है, परिवार भी एक आधार है। दूसरा जो यह है परिवार परिणाम का कि व्यक्ति सापेक्ष होता है। तीसरा व्यक्ति सापेक्ष मतलब कि परिणाम अगर आप किसी को मिलता है, अब जिस आदमी को परिणाम मिला होता है, जैसे कि मैंने कुछ काम किया और मुझे कोई परिणाम मिला, सफलता मिली मुझे किसी भी काम में, चाहे वह आर्थिक रूप से हो, सामाजिक हो या कोई भी सफलता है किसी भी क्षेत्र में मैं प्राप्त करता हूं, नौकरी अच्छा प्राप्त करता हूं या पैसे मुझे कमाता हूं बहुत सारा। अब परिवार और समाज तो एक पहलू है, पर एक पहलू मैं खुद भी हूं, मैं खुद क्या सोचता था और मैंने क्या पाया, खुद मैंने अपने लिए क्या सोच रखा था और कितना मैं प्राप्त कर पाया, यह भी एक आधार है। और खुद के आधार पे अगर आदमी कहते हैं कि अगर खरा उतरा, खुद में अगर संतुष्ट है तो थोड़ा परिवार या थोड़ा समाज अगर नाखुश भी है तो हम खुश रहेंगे। समाज और परिवार बहुत खुश है, अगर हम स्वयं खुश नहीं हैं तो फिर वो खुशी थोड़ी मायने नहीं रखती या वह कम जाती है। इसीलिए परिणाम में समाज और परिवार एक फैक्टर है, लेकिन व्यक्ति सापेक्ष यानी खुद जो व्यक्ति परिणाम प्राप्त किया है वह सबसे बड़ा इकाई है। कहीं ना कहीं जाकर वो परिवार और समाज से बड़ा इकाई है, क्योंकि परिवार और समाज का निर्माण उसके ही आधार पर हुआ है या वह भी परिवार और समाज को देखने का एक आधार है, तो उसको नकार कर परिवार समाज नहीं है। तो व्यक्ति सबसे बड़ी इकाई है और वह बहुत महत्वपूर्ण इकाई है। किसी भी परिणाम का मूल्यांकन या गणना करने के लिए, उसकी सफलता असफलता की सुनिश्चितता करने के लिए व्यक्ति से बड़ा कोई इकाई नहीं है। तो ये एक व्यक्ति इकाई हुआ। अब उसके बाद परिणाम का एक ऐतिहासिक पक्ष भी होता है। ऐतिहासिक पक्ष यानी कि एक बड़ा अच्छा कहावत है कि बाप दादा तक ने ऐसा नहीं किया था जो काम तुमने कर दिखाया। यानी कि मेरे पुरखों ने भी ऐसा काम नहीं किया था। मेरे चाचा, मेरे ताऊ, मेरे दादा, मेरे फुफ्फा, किसी ने ऐसा काम नहीं किया था, इतनी सफलता अर्जित नहीं की थी जितना मैं किया। तो एक ऐतिहासिक पक्ष भी होता है परिणाम के आकलन करने का। अगर ऐतिहासिकता अगर परिणाम को स्थापित करता है या परिणाम को यह बताता है कि वाकई में यह बहुत बड़ा परिणाम है, आज तक किसी ने खानदान में या गांव में या घर में या आस पड़ोस में कोई नहीं किया था, तो ये वाकई बड़ी चीज है। तो ऐतिहासिक पक्ष भी एक परिणाम के आकलन करने का बहुत ही सरल, सटीक और जबरदस्त तरीका है। और ऐतिहासिकता की कालखंड जितनी बड़ी होती है परिणाम उतना बड़ा होता है। यानी कि पिछले 100 साल में कोई नहीं किया था तो बड़ी है, 200 साल में नहीं किया था बड़ा है। उसका क्षेत्रफल ऐतिहासिकता का जितना बड़ा होता है उतना बड़ा है। 10 गांव से पिछले 100 साल में कोई नहीं किया था, 20 गांव से कोई नहीं किया था, इस पूरे इलाका में कोई नहीं किया था। तो परिणाम के आकलन करने का या परिणाम के मूल्यांकन करने का यह भी एक मजबूत आधार है। उसके बाद एक और आधार मैं आपको बताऊंगा जो बहुत व्यवहारिक है और तार्किक भी है, और वह यह है कि परिणाम का जो आकलन हम करते हैं वह इस आधार पे भी करते हैं कि हमारा इनपुट कितना था। और यह बहुत प्रैक्टिकल है, व्यवहारिक है। इनपुट यानी कि हमने कितना मेहनत किया था, कितना श्रम किया था, कितना पैसा लगाया था, कितनी हमारी आशा थी, हमने कितना ऊर्जा लगाया था। तो मैन मनी मटेरियल पर भी हम परिणाम का कैलकुलेशन करते हैं कि कितना समय, संसाधन और श्रम, श्रम समय संसाधन हमने कितना लगाया था, उसके अनुसार हमारा परिणाम कितना है। यानी जितना समय, संसाधन और श्रम हमने लगाया था, क्या परिणाम उसके तुलना में, उसके बरक्स में ठीक बैठता है या उससे कम है। अगर कम है तो हम थोड़ा नाखुश होते हैं, अगर बराबर है तो लगता है काश और होता। अगर ज्यादा है यानी इनपुट कम मिलके आउटपुट ज्यादा होता है, इफिशियंसी बहुत है परिणाम का, तो आप बहुत खुश होते हैं और आपको लगता है कि नहीं, संतुष्ट होते हैं, आपको लगता है नहीं वाकई कुछ ना कुछ तो मैंने अर्जित किया है। तो ये भी एक परिणाम के आकलन करने का या मूल्यांकन करने का काफी सटीक और व्यवहारिक है। ज्यादातर मसलों में इसी आधार को हम लोग तय करते हैं। जब भी हम इकोनॉमिक की बात करते हैं या इंडस्ट्री की बात करते हैं, कंपनी की बात करते हैं, तो मूल्यांकन इसी आधार पर होता है। समाज में और सब भी तरीके हैं मूल्यांकन करने के, लेकिन जब हम विशुद्ध पैसे में मूल्यांकन करते हैं या प्रोडक्ट में या वस्तु में या बाजार के आधार पर मूल्यांकन करते हैं तो उसकी इकाई यही होती है। उसके बाद एक और बड़ा परिणाम में यह है कि जो बदलाव है, मतलब कि बदलाव की बात करते हैं कि बदलाव में कितनी भागीदारी रही है परिणाम। बदलाव यानी कि अगर किसी परिणाम को प्राप्त करने से मेरे आने वाली पीढ़ियों में बदलाव आ जाए, यानी कि मेरी सात पीढ़ियाँ जो कहते हैं ना कि अब किसी को कमाने की ज़रूरत नहीं, मैंने इतना कमा लिया है, या मैंने जो करनामा कर दिया है वह अब आगे आने वाली पीढ़ियों तक ये पहुंचेगा, या सबक या मैसेज मिलेगा कि कोई था इस पीढ़ी में कि जो इतना कुछ करके गया था। तो बदलाव में कितना भागीदारी है और बदलाव का क्षेत्रफल, फिर मैं बात करूँगा, या आपके अपने लाइफ में बदलाव होता है या पूरे परिवार को बदलने में है, वही पूरे धन से, समृद्धि से, सबकी उम्मीदों से कितना बदल पाता है हर तरीके से, और समाज में कितना बदलाव लाता है, लोग कितना आपसे प्रेरणा लेते हैं, सीख पाते हैं, और लोगों के जीवन में कितना बदलाव आता है। मान लीजिए एक ऐसा परिणाम है, मैं अगर क्षेत्र से विधायक चुना जाता हूँ या एमएलए बन जाता हूँ, एमपी बन जाता हूँ, तो अपने साथ समाज को भी बदलूँगा, अपने परिवार को भी बदलूँगा, खुद भी बदलूँगा, तो इस बड़ा बदलाव है। अगर मैं प्राइम मिनिस्टर बन जाता हूँ, और बड़ा बदलाव है। तो इसी तरह से परिणाम का मूल्यांकन ऐसे भी होता है कि बदलाव में कितना भागीदारी है, कितना बदलने में सक्षम है आसपास के वातावरण को, आसपास के परिवार को, आसपास की इकाई को। तो ये भी परिणाम के मूल्यांकन का एक बड़ा सटीक, स्पष्ट और बहुत ही मजबूत पक्ष है। तो ये कुछ व्यवहारिक पक्ष थे, कुछ ऐसे पक्ष थे जो समाज में प्रयोग में लाए जाते हैं और व्यवहारिकता में यह काफी बोले जाते हैं और इनके आधार पर परिणाम का मूल्यांकन होता है। और मुझे लगा कि इससे संबंधित आज चर्चा किया जाए, काफ़ी अच्छा विषय है और काफ़ी व्यवहारिक विषय है और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको यह प्रस्तुति अच्छी लगी होगी, यह विषय अच्छा लगा होगा। तो इसी के साथ आज वीडियो समाप्त करने का समय आ गया है। फिर से एक बार अगर सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करने के बारे में ज़रूर सोचें। धन्यवाद।